हड़ी से रॉड या सरिया निकलने के बाद हड़ी की स्थिति कैसे होती है हड़ी में रॉड या सरिया लगने के बाद बहुत बार जब यूनियन यानि हड़ी का जुड़ाव अच्छे से हो जाता है तो कई बार इसको निकालने की ज़रुत भी पड़ती है ये एक आर्मी का जंटल में है जिसमें हड़ी को जोडने के लिए रॉट का यूज किया गया था लेकिन कुछ कारणों से इस जंटल में ने जब अपना रॉट निकलवाया या इंप्रांट रुवर कराया तो इसकी हड़ी कुछ इस प्रकार दिखने लगी दोस्तों ये रॉट निकलने के बाद की हड़ी इसमें आप इस पर से देख पा रहे हैं बहुत सारे आपको कैलस दिखाई पड़ रहे हैं और जैसे रॉट का इस ट्रकार उसके चारो तरफ बोन फॉर्मिशन करना आपको ऐसा इस ट्रकार दिखाई पड़ रहा है कहीं पर भी आपको बोन की डिसकन्टिविटी नजर नहीं आ रही है इसका मतले भी है कि यहाँ पर पर ब्रिजिंग केलस बन गया है और हड़ी कॉंसलिडेट हो गई है पर जब हड़ी कॉंसलिडेट हो जाती है तो इसमें वेड़ वियर करना और अपने सारे फ्रेक्चर के पूर्वद जो एक्टिविटी होती है उन सब एक्टिविटी को कर पाना बहुत ही आसान हो जाता है जिस परपस से इस रॉट को हड़ी में लगाय गया था रॉट ने अपना 100% परपस पूरा किया है थैंक्यू वेरी मच